बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हर बीमारी और परेशानियों से बचाए, आमीन। आज हम Cooking Home में रेसिपी शेयर करेंगे Aloo Bhare Tinde। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर दिया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। पैन में मैंने वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून खुश्क धनिया, वन टीस्पून सौंफ लिया है और इनको हम ड्राई रोस्ट करेंगे और फिर इसे कूट लेंगे मोटा मोटा। और पैन में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल लिया है और इसके अंदर हाफ टी स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और इसकी स्मेल ख़त्म होने तक हम इसे पकाएंगे। और जैसे ही इसकी स्मेल ख़त्म हो जाएगी हम इसके अंदर जो मैंने अभी मसाले बनाए थे, कूट लिए थे, उनको इसके अंदर शामिल करेंगे। और हाफ टी स्पून हम इसके अंदर नमक शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल करेंगे। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून हम इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च शामिल करेंगे और इसे बिल्कुल हल्की आंच पर हम इसको भून लेंगे। मैंने बिल्कुल हल्की आंच पर इसको तैयार कर लिया है। और ये मैंने आलू लिए हैं, आलू को मैंने पहले बॉईल कर लिया था और ये मसाला हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। और एक कुटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया हमने बारीक कट कर लिया था और अब हम इसके अंदर इसको शामिल करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ हमने लिए हैं टिंडे और इनको मैंने कट करके और इनको मैंने ऊपर से थोड़ा सा कट कर लिया था, उनको छील लिया था अच्छे से। और मैं एक आपको छील के दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसको सारे को छील लिया है और ऊपर से हम इसको कट लगाएंगे। इसको मैंने कट कर लिया है ऊपर से और अब हम नाइफ़ की मदद से इसके अंदर से सारे बीज निकाल देंगे।
हम इसको हाथ से इसके सारे बीज रिमूव कर देंगे। देखिए मैंने इसके सारे बीज निकाल दिए हैं और इधर से भी हम निकाल देंगे एक दो बीज जो। ये देखिए इस तरह से मैंने ये सारे टिंडे तैयार कर लिए थे। और अब हम इसकी फिलिंग करते हैं।
फिलिंग को मैंने लिया।
और ये टिंडे के अंदर शामिल किया। आलू की फिलिंग को मैंने टिंडे के अंदर शामिल किया।
और ऊपर हम स्टिक लगाएंगे।
ये देखें मैंने इधर स्टिक लगाई और ये और एक और हम आपको बनाकर दिखाते हैं। Tinda लिया और इसके अंदर आलू की फिलिंग्स शामिल की और इसे बंद कर दिया। और स्टिक की मदद से अब हम इसको यहाँ पर हम स्टिक लगाएंगे और लीजिए तैयार हो गया। अब हम सारे इसी तरह तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे टिंडे तैयार कर लिए हैं और कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है और इसको मैंने लो टू मीडियम आंच पर गरम कर लिया था। और अब हम इसको फ्राई करेंगे। मीडियम आंच पर हम इनको फ्राई करेंगे। सारे टिंडे मैंने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। पहले दो मिनट एक साइड से फ्राई करेंगे, दो मिनट एक साइड से फ्राई करेंगे। और टिंडे हमारे फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। अब उसी ऑयल में प्याज शामिल करेंगे। प्याज को मैंने ब्लेंड कर लिया था, पीस लिया था और इसी ऑयल में हमने प्याज को शामिल किया और इसको हल्का सा गोल्डन कर लेंगे।
ये देखें, प्याज हल्की सी गोल्डन हो गई है और अब हम इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। वन टीस्पून हम इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। ये मैंने लहसुन अदरक लिया और इसमें शामिल किया और इसकी स्मेल ख़त्म होने तक हम इसकी भुनाई करेंगे। और ये टमाटर, एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, इसको भी मैंने ब्लेंड कर लिया था। इसको इसके अंदर शामिल करेंगे और मिक्स करेंगे। ये जो मैंने मसाला ड्राई रोस्ट करके कूटा था मोटा मोटा, उसको शामिल किया। वन टीस्पून वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल करेंगे और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर नमक शामिल करेंगे। अब अपने टेस्ट के हिसाब से देख लीजिएगा। और वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर शामिल करेंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे और इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। दो से तीन मिनट मैंने इसकी अच्छे से भुनाई की है और अब मैं इसके अंदर तीन से चार टेबल स्पून पानी शामिल करूँगी और इसको थोड़ा सा पकाएंगे पानी को बॉयल आने तक। दो मैंने हरी मिर्चें शामिल की इसके अंदर। अब हम इसके अंदर टिंडे शामिल करेंगे। और अब हम इसको दस मिनट तक लो टू मीडियम आंच पर पकाएंगे। हो गए हैं ये अच्छे। और अब हम इसके ऊपर धनिया और हरी मिर्च को मैंने एक बारीक कट कर लिया था, इसके ऊपर डालेंगे और टिंडे हमारे रेडी हैं। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट और सब्सक्राइब कर दिया करें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।